xmstudy में आप लोगों का फिर से स्वागत है। आज हम लोग Estimation & Costing का सेकंड क्लास करेंगे। जो भी बच्चे अब पहला क्लास नहीं किए हैं Estimation & Costing का, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं। और अगर आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना चाहते हैं तो आप लोग xmstudy टेलीग्राम चैनल पे जाके जुड़ सकते हैं। वहाँ पे आप लोग को biharspecialsurveyaminclass का जितना भी नोट्स है और प्रैक्टिस सेट है टोटल आप लोग को वहाँ पीडीएफ मिल जाएगा। पहला क्लास में हम लोग क्या क्या किए थे उसका ब्रीफ डिस्क्रिप्शन आपको दे रहे हैं कि देखिए पहला में हम लोग पढ़े थे कि Estimation & Costing होता क्या है, और Estimation & Costing दो तरह से होता है। एक होता है आप लोग अप्रोक्सीमेट Estimation, एक होता है डिटेल Estimation। और अप्रोक्सीमेट Estimation में हम लोग पढ़े थे प्लिंथ एरिया मेथड पढ़े थे, क्यूबिकल रेट मेथड पढ़े थे, यूनिट रेट मेथड पढ़े थे और टिपिकल रेट मेथड। और डिटेल Estimation हम लोग पढ़ लिए थे, रिवाइज Estimation पढ़ लिए थे, सप्लीमेंट्री पढ़ लिए थे। और इसमें बता दिए थे आप लोग को कि टोटल क्या क्या होता है, चारों टाइप बता दिए थे, अप्रोक्सीमेट Estimation का भी बता दिए थे। इसमें टोटल आप लोग देख जा करके प्रीवियस चैप्टर में देख सकते हैं, जो जो आप लोग को लेक्चर में पढ़ाया गया था वहाँ टोटल आप लोग को डिटेल से बताया गया था। और आज मैं आप लोगों को ब्रीफ बता, जैसे कारपेट एरिया हो गया, इसमें कारपेट एरिया में क्या होता है टोटल बता दिया गया था कि प्लिंथ एरिया होता है दस से बीस परसेंट ज़्यादा होता है कारपेट एरिया का। और ये भी बताया था कि ऑफिस के लिए कारपेट एरिया कितना होता है, साठ से सत्तर परसेंट होता है प्लॉट एरिया का, रेसिडेंशियल के पचास से पैंसठ परसेंट होता है प्लॉट एरिया का, ये भी मैं आप लोगों को बताया था। फ्लोर एरिया क्या होता है, प्लिंथ एरिया में वाल एरिया जो होता है उसको फ्लोर एरिया बोलते हैं। और टोटल मैं आप लोगों को बता दिया था प्रीवियस लेक्चर में। आ, और देखिए फ्लोर एरिया रेशियो आप लोगों को पता होना चाहिए क्या होता है, floor area divided by plot area होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लोर एरिया रेशियो बोलते हैं। उसका भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताया था। क्यूबिकल कंटेंट मेथड आप लोगों को बताया था कि यह सबसे मोस्ट एक्यूरेट मेथड होता है, जितना भी हम लोग Estimation अप्रोक्सीमेट Estimation करते हैं उसका क्या होता है, मोस्ट एक्यूरेट मेथड होता है, ये भी मैं आप लोगों को बता दिया था। आप चलिए आगे क्या है, आगे देखिए चलिए इसके बाद आप लोग को बताए थे क्या जो भी लमसम था उसमें क्या क्या था आप लोग को, वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट के लिए क्या क्या लगता है, एक डेढ़ से दो परसेंट लगता है किसका, तो ये भी बताया था। उसके बाद बताया था कंटीजेंसी के लिए कितना लगता है, तीन से पाँच परसेंट प्रोजेक्ट कॉस्ट का लगता है, ये डायरेक्ट आप लोग से क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे टूल प्लांट के लिए कितना लगता है, एक से डेढ़ परसेंट प्रोजेक्ट कॉस्ट का लगता है। डिपार्टमेंट कॉस्ट कितना लगता है, इंजीनियरिंग कॉस्ट जिसको हम दस से पंद्रह परसेंट होता है प्रोजेक्ट कॉस्ट का, ये भी लगता है। सैनिटेशन, सैनिटरी एंड वाटर सप्लाई के लिए आठ परसेंट होता है प्रोजेक्ट कॉस्ट का, और इलेक्ट्रिफिकेशन का भी होता है आठ परसेंट प्रोजेक्ट कॉस्ट का। ये जितना भी है छः पॉइंट्स ये आप लोग को याद होना चाहिए, कहीं कि किसी न किसी एग्जाम में डायरेक्ट आपको क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा। इससे रिलेटेड और भी बताया था, इसका भी क्वेश्चन भी कराया गया था वहाँ पे। अब देखिए डिटेल Estimation में बताया गया था, इसमें आप लोग को दो तरह से बताए थे कि देखिए ये चीज़ दो, दो पॉइंट्स आप लोग को याद रखना है। क्वांटिटी ऑफ आइटम रिपोर्टेड जो करते हैं ना, जहाँ आइटम का रिपोर्ट करते हैं क्वांटिटी का, किसमें करते हैं, मेजरमेंट शीट में करते हैं। कॉस्ट का कॉस्ट ऑफ आइटम, जिसमें आइटम का जो कॉस्ट लिखते हैं किसमें करते हैं, एब्स्ट्रैक्ट शीट में करते हैं। ये दोनों पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये दोनों आप लोग को याद होना जरूरी है। तो ये दोनों मैं आप लोगों को इसमें बताए थे। और ये भी बताए थे आप लोग को <clears throat> डिटेल Estimation जो होता है ना आप लोग को मोर रिलायबल होता है। ये मेथड क्या होता है, मोस्ट रिलायबल होता है। कहा क्वेश्चन पूछा जाएगा मोस्ट रिलायबल मेथड कौन सा होता है, तो याद रखिएगा डिटेल Estimation होता है, कि क्या कि डायरेक्ट ये क्वेश्चन आप लोग से पूछ दिया जाता है। और ये रिवाइज Estimation ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि हमेशा ये पूछा जाता है, तो इसको चार स्टार आप लोग मार लीजिए। कहा it is done when cost of work exceed by पाँच परसेंट। जैसे हम लोग क्या करते हैं <clears throat> डिटेल Estimation कब हम लोग कर फिर से एक्सीड कर, जैसे ही पाँच परसेंट से ज़्यादा हो जाएगा तो फिर से हम लोग उसको रिवाइज करेंगे उस Estimation को। अगर वही चीज़ दस परसेंट किसका एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन का होगा, मेरा अगर ओरिजिनल कॉस्ट का कितना पाँच परसेंट होगा तब हम लोग क्या करेंगे, रिवाइज Estimation करेंगे। अगर मेरा एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन का दस परसेंट होगा, उससे ज़्यादा होगा कॉस्ट, तब उसको हम लोग क्या करेंगे, फिर से रिवाइज Estimation करेंगे। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि मेरा ओरिजिनल कॉस्ट से पाँच परसेंट अगर ज़्यादा है तो क्या करते थे, उसको क्या बोलते हैं, हम लोग रिवाइज Estimation करते हैं। ये भी आप लोगों को सप्लीमेंट्री में बता दिया था, टोटल इसका जितना भी टाइप होता है। अब इसमें एक चीज़ दो तीन पॉइंट और मैं आप लोगों को बताऊंगा जहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ से डिग्री ऑफ एक्यूरेसी से क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है कि एरिया का जो होता है ना, हम लोग मेजरमेंट कितना तक पॉइंट के बाद कितना तक करते हैं, कितना करते हैं, point zero one metre square करते हैं। और वही डायमेंशन का हम लोग कितना करते हैं, पॉइंट जीरो वन मीटर करते हैं। उसी तरह से वॉल्यूम का point zero one metre cube करते हैं। मास का हम लोग कितना करते हैं, एक के जी करते हैं। वर्क और वुड वर्क जो होता है ना, point double zero two metre cube करते हैं। रेनफोर्समेंट का कितना करते हैं, point double zero five metre करते हैं। इस तरह से किसी भी थिकनेस स्लैब का कितना करते हैं, हम लोग पॉइंट डबल जीरो फाइव करते हैं। ये आप लोगों को छः पॉइंट्स जितना भी मैं आप लोगों को, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि direct accuracy, degree of accuracy का डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आप लोगों को biharspecialsurveyaminclass में क्वेश्चन बता पूछ दिया जाएगा, तो आप लोग ये इसको याद करिएगा। इतना तक आप लोग बताए थे, यही चीज़ यहाँ भी बताया गया। और इसमें दो तीन चीज़ और है, जैसे हम लोग पेटी वर्क, अगर पचास हज़ार से कोई किसी एग्जाम में पूछ दिया जाएगा कि पचास हज़ार से कम वाले कॉस्ट को हम लोग कौन सा वर्क बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, पेटी वर्क करते हैं। और पचास हज़ार से दो लाख के बीच में जो वर्क होता है उसको माइनर वर्क बोलते हैं, और दो लाख से ज़्यादा होगा उसको हम लोग मेजर वर्क बोलेंगे। ये भी पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है biharspecialsurveyaminclass के लिए। अब चलिए आज का क्लास मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। आज का क्लास क्या है, स्पेसिफिकेशन। तीन दो चीज़ें मैं आप लोगों को अप्रोक्सीमेट Estimation और डिटेल Estimation, टोटल इसका मैं आप लोगों को डिटेल से बता दिया हूँ प्रीवियस लेक्चर में, और आज मैं आप लोगों को कुछ ब्रीफ बताया था। आज हम लोग पढ़ेंगे स्पेसिफिकेशन। स्पेसिफिकेशन का मतलब होता है कि क्या होता है, it is use to provide the description of work required to prepare the estimation. जो भी हम लोग Estimation प्रिपेयर करते हैं उसका डिस्क्रिप्शन क्या क्या उसमें लगेगा नहीं लगेगा, क्या क्या आइटम है नहीं है, हर एक चीज़ को हम लोग उसमें प्रोवाइड करते हैं स्पेसिफिकेशन में। अब ये स्पेसिफिकेशन क्या होता है, जनरल दो और डिटेल होता है। देखिए जनरल में क्या होता है, हम लोग क्या करते हैं, वेरियस आइटम को डिस्क्राइब करते हैं। इसमें क्या करते हैं, डिटेल में डिस्क्रिप्शन, सब एक आइटम को, प्रत्येक आइटम को हम लोग डिस्क्रिप्शन करते हैं। अब चलिए इसमें क्या क्या है कि it gives the general idea of work, ये हम लोग जनरल आइडिया करता है, बट यह क्या होता है मेरा उसका नेचर, जो भी आइटम होता है उसका क्या नेचर, उसका क्या क्लास है, हर एक चीज़ को डिटेल में ये बताता है। और ये जनरल Estimation होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिटेल एस्टिमेट बोलते हैं। अब देखिए इसमें क्या होता है कि यूनिट मेजरमेंट, आप लोग को क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्ट पूछेगा यूनिट मेजरमेंट, जैसे हम, जैसे आप लोग रेनफोर्समेंट हो गया उसका यूनिट कैसे किससे मेजर करते हैं, क्विंटल में करते हैं, किसमें करते हैं, ये क्वेश्चन पूछता है। जैसे आप लोग डीपीसी हो गया, डीपीसी का हम लोग मेजरमेंट किसमें करते हैं, ये क्वेश्चन इस टाइप का क्वेश्चन आप लोग को पूछा जाएगा। तो आप लोग ये चारों पॉइंट्स अगर याद है, आप लोग को ये चारों पॉइंट्स अगर याद है तो आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अब ये चारों पॉइंट्स आप लोग को कैसे दिमाग में आना चाहिए ये आप लोग को पता होना चाहिए, क्योंकि जब भी कोई क्वेश्चन दिखेगा तो आप ये चारों से रिलेट कीजिएगा। अगर ये चारों से आपको किसी न किसी रिलेट हो गया तो आपका क्वेश्चन वहीं पे 99% सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए यूनिट मेजरमेंट याद रखिए क्या यूनिट मेजरमेंट। अब देखिए यूनिट मेजरमेंट क्या होता है, मास वर्क होता है, मास वर्क या वॉल्यूम वर्क। अब मास वर्क किसको बोलते हैं, जैसे लार्ज स्केल एरिया में जो भी काम होता है ना उसको हम मास वर्क बोलते हैं। लार्ज स्केल एरिया करने वाला बहुत ही ज़्यादा, जैसे डैम हो गया, बहुत ऐसा जैसे कंक्रीटिंग कर रहे हैं, अगर उस टाइप का हो गया। अब जैसे हम लोग स्लैब, स्लैब का हम लोग जैसे छत ढालते हैं तो उसमें क्या होता है, मास वर्क होता है। तो जहाँ मास वर्क हो ना, आप याद रखिए जहाँ पे मास वर्क हो जहाँ पे और वॉल्यूम वर्क हो तो उसको हम लोग मेजर हमेशा करेंगे मीटर क्यूब, मतलब उसको वॉल्यूम मेजरमेंट करते हैं, मतलब मीटर क्यूब में वॉल्यूम ही हो गया मीटर क्यूब मेजरमेंट का मतलब। तो ये दोनों पॉइंट्स आपको याद रहेगा ना, और क्वेश्चन में पूछा रहेगा तो अगर आप इस चीज़ से रिलेट कर लीजिएगा कि ये वर्क मेरा मास वर्क से रिलेटेड है या वॉल्यूम वर्क से रिलेटेड है, अगर वो चीज़ आप लोग को पता चल जाएगा तो आप लोग का क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, डायरेक्ट आप मीटर क्यूब लिख दीजिएगा। लेकिन आप हर एक चीज़ को याद करते जाइएगा तो आपसे याद नहीं होगा, इसलिए मैं आप लोगों को बोलूँ ये चारों पॉइंट्स आप लोग को रिलेट करना जरूरी है। जो भी क्वेश्चन में आएगा आपको उसमें रिलेट करना पड़ेगा। अब देखिए सेलो या थिन सेक्शन, अब सेलो या थिन सेक्शन का मतलब होता है कि एक डायमेंशन जो होता है ना, जैसे लेंथ विड्थ और हाइट, किसी एक को क्या करेगा वो उसको हम लोग डिसमिस करते हैं, कहने मतलब उसको नेगलेक्ट कर देते हैं। एक डायमेंशन क्या होता है, नेगलेक्ट हो जाता है। जैसे डीपीसी में हुआ, डीपीसी में क्या होता है, हम लोग डेप्थ को नेगलेक्ट कर देते हैं, क्या होता है डेप्थ को जैसे नेगलेक्ट कर देते हैं, तो अब जैसे ही डेप्थ नेगलेक्ट किया क्या हुआ, मीटर स्क्वायर आएगा। तो अब ऐसा हमको सेक्शन देखना है जहाँ भी क्वेश्चन पूछा रहेगा उसमें देखना है कि कोई ऐसा चीज़ नहीं ना पूछ दिया कि जहाँ पे हम लोग डेप्थ या किसी भी एक चीज़ को, किसी एक डायमेंशन को हम उसको हम स्पेसिफाइड कर सकते हैं, उसको हम लोग नेगलेक्ट कर सकते हैं। तो वहाँ क्या बोलते हैं उस चीज़ को हम लोग सेलो या थिन सेक्शन बोलते हैं। जैसे डैम प्रूफ कोर्स हो गया या स्लैब हो गया, जहाँ पे रूफिंग हो गया, इस टाइप का जहाँ भी आएगा, जहाँ पर आप लोग को सरफेस हो गया, ये सब टाइप का जहाँ भी रहता है वहाँ हम लोग मीटर स्क्वायर करते हैं। अब लॉन्ग या थिन वर्क, अब कहने का मतलब लॉन्ग वर्क कहने का थिन वर्क, अब वो लॉन्ग और वर्क थिन वर्क कहने का मतलब क्या हुआ, जैसे रनिंग मीटर हो गया, स्पेसिफिक टू मतलब दो डायमेंशन मेरा क्या होना चाहिए, नेगलेक्ट होना चाहिए एक के कंपेरिजन में, या तो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो तो लंबा हो तो चौड़ाई मतलब उसका लेंथ बहुत ज़्यादा हो, विड्थ और हाइट बहुत ही कम हो, जिसको हम नेगलेक्ट कर सकते हैं, तो उस टाइप का जो भी अगर रहेगा कम, वहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, उसको मेजरमेंट करेंगे, किससे, मीटर से मेजरमेंट करेंगे। अब जैसे पीस वर्क हो गया, आइटम वर्क हो गया, अब किसी क्वेश्चन में पीस वर्क और आइटम वर्क से रिलेटेड जैसे हो गया, आप लोग जैसे एक तरह से <clears throat> जितना भी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिशियन लगाते हैं, अपने बोर्ड लगाते हैं, जो भी बोर्ड हो गया कुछ हो गया, वो सब क्या होता है आप लोग पीस में हम लोग आइटम में उसको नंबर में करते हैं, क्योंकि हम लोग नंबरिंग में करते हैं उसको। वो जब भी आप लोग उसको मेजरमेंट करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, काउंट कर करते हैं कि कितना मेरा ये पीस आया है, कोई भी इलेक्ट्रिक का हो गया, किसी भी चीज़ का पीस आ गया, जैसे का, कांटे हो गया, ये किसी भी चीज़ का आ गया, तो वो लोग हम लोग क्या करते हैं, मेजरमेंट में करते हैं। जैसे आप लोग हो गया, <clears throat> जब आप लोग गेट का लेके आते हैं, गेट का आप लोग जो क्लोजिंग वाला ले आते हैं, वो क्या होता है, वो पीस में होता है। कहने मतलब आप लोग को जहाँ भी क्वेश्चन में पीस वर्क और आइटम वर्क दिखे तो वहाँ पे हम लोग क्या कीजिएगा, नंबर से रिप्रेजेंट कीजिएगा। तो आप लोग पता चलेगा कि मास वर्क और वॉल्यूम जहाँ रहेगा वहाँ मीटर क्यूब करेंगे, जहाँ सेलो और थिन सेक्शन किसी एक डायमेंशन को स्पेसिफाइड कर देंगे, कहने मतलब उसको नेगलेक्ट कर देंगे, वहाँ मीटर स्क्वायर करेंगे। और जहाँ लॉन्ग या थिन वर्क होगा वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, दो मेरा डायमेंशन स्पेसिफाइड रहेगा, जैसे रनिंग मीटर हो गया, यहाँ पे हम लोग मीटर से उसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे, उसका डायमेंशन मेजरमेंट करेंगे। जैसे पीस वर्क हो गया, आइटम वर्क, उसको हम लोग नंबर्स करेंगे। अगर ये चारों पॉइंट्स आप लोग को याद है तो उससे हमको लगा है नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट क्वेश्चन एक भी क्वेश्चन आपसे नहीं छूटेगा। तो ये चारों पॉइंट्स आप लोग को जैसे यूनिट मेजरमेंट क्वेश्चन पूछेगा तो ninety two ninety five question आपसे बन जाएगा। चलिए अगले पॉइंट्स पे चलते हैं, क्या है। अब देखिए अगला पॉइंट क्या करा है कि वेट ऑफ स्टील, अगर आप देखिए स्टील जो आप लोग रेनफोर्समेंट का होता है ना, उसका हम लोग वेट निकालना होता है। तो वेट निकालने के लिए आप लोग को पता होगा कि क्या होता है, एरिया, लेंथ और डेंसिटी, इससे मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग को वेट निकल जाएगा। यहाँ पे देखिए वेट ऑफ स्टील है कितना, एक मीटर का। अगर एक मीटर का हम लोग वेट ऑफ स्टील निकालेंगे तो अगर आप लोग कितना इसका point double zero six one seven D square होता है, कितना के जी पर मीटर। अगर मान लीजिए एक मीटर अगर स्टील का रोड एक मीटर का हो और डाया क्या हो, अगर यहाँ डाया स्पेसिफाई कर दिया, मान लो डाया आप लोग को बारह एम एम का छड़ है, ठीक है, अगर बारह एम एम का छड़ है तो यहाँ बारह से स्क्वायर कर दीजिएगा ना, और इसको जो मल्टीप्लाई करके आएगा तो उसका कहने का मतलब एक मीटर में मेरा कितना आएगा, जो इसको मल्टीप्लाई करने में जो आंसर आएगा ना वो उतना केजी हो जाएगा सिर्फ एक मीटर के लिए। और डिपेंड करता है कि कितना मीटर का रड है, जो भी छड़ है या स्टील है वो कितना मीटर का है, तो उसके अनुसार आप लोग कैलकुलेट करके बता दीजिएगा कि उस छड़ का कितना आप लोग का वेट है। तो पता चल गया ना वेट ऑफ स्टील, एक मीटर के वेट ऑफ स्टील निकालने के लिए फॉर्मूला आता है point double zero six one seven D square, क्या होता है केजी पर मीटर होता है। यहाँ डाया क्या होगा, एम एम में होगा, ये आप लोग को पता होना चाहिए। डाया जो होता है हम लोग को यहाँ डाया जो होता है ना हमेशा एम एम में रहता है, ये आप लोग को पता होना चाहिए। तो ये पता चल गया। अब देखिए यहाँ पे क्या आता है मेजर आइटम ऑफ वर्क। अब हम लोग जो भी आइटम काम जो जितना भी हम लोग काम करते हैं उसका मेजर क्या क्या काम होता है। पहला तो काम जब भी हम लोग बिल्डिंग बनाते हैं अर्थ वर्क का सबसे ज़्यादा काम होता है। तो देखिए अर्थ वर्क में जितना भी काम होगा ना वो वो हमेशा मीटर क्यूब होगा। क्यों होता है, देखिए अर्थ वर्क का काम हमेशा क्या होता है, मास में होता है, क्योंकि लार्ज स्केल एरिया में होता है, क्योंकि उसको खुदाई करते हैं, टोटल चीज करने का एक्सकेवेशन करते हैं। तो जैसे एक्सकेवेशन करते हैं, खुदाई करते हैं, तो क्या होता है वहाँ से हम लोग को मिट्टी निकाला जाता है। वो जब भी मिट्टी निकाला जाता है तो वो क्या होता है, मास वर्क होता है। और मास वर्क में क्या हो, या वॉल्यूम वर्क है, तो वॉल्यूम जैसे वहाँ क्या होगा हम लोग मेजरमेंट करेंगे मीटर क्यूब में करेंगे। यहाँ मीटर क्यूब जैसे एक्सकेवेशन हो गया, वेटिंग हो गया, फिलिंग हो गया, बैंकिंग हो गया, जितना भी काम करते हैं हम लोग क्या होता है अर्थ वर्क काम होता है। अब यहाँ कर रहा है एक क्वेश्चन इसमें भी है कि अगर if depth of the excavation, जो हम लोग खुदाई करते हैं, एक्सकेवेशन करते हैं, अगर उसका तीस सेंटीमीटर से कम होगा, अब ऑटोमेटिक है ना कि अगर डेप्थ मेरा तीस सेंटीमीटर से कम है, विड्थ और हाइट बहुत ज़्यादा हो गया, अगर विड्थ मान लो एक किलोमीटर है और, और लेंथ हो गया मेरा दो किलोमीटर और डेप्थ मेरा कितना तीस सेंटीमीटर हुआ। अभी दोनों के कंपैरिजन में मेरा क्या हुआ, डेप्थ बहुत कम हो गया, जिसको हम नेगलेक्ट कर सकते हैं। तो वहाँ हम लोग सिर्फ क्या करेंगे, वहाँ पे उसको एरिया पे सिर्फ कैलकुलेट करते हैं, मीटर स्क्वायर हो जाएगा। जिससे सरफेस ड्रेसिंग हो गया, लेवलिंग हो गया, ये सब जहाँ भी चीज़ होता है वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं मीटर स्क्वायर ही। जैसे क्वेश्चन पूछ देगा कि लेवलिंग के लिए जो हम लोग मेजरमेंट करते हैं किसमें मेजरमेंट करते हैं, किसमें मीटर स्क्वायर में करते हैं, सरफेस ड्रेसिंग के लिए किसमें करते हैं, मीटर स्क्वायर में हम लोग मेजरमेंट करते हैं। तो अगला पॉइंट हम लोग चलिए देखते हैं। ट्रेंच विड्थ अगर मेरा 1.5 मीटर एंड डेप्थ कितना और वो 30 सेंटीमीटर से कम होगा तो मीटर स्क्वायर में करेंगे, ये भी आप लोग को पता होना चाहिए। एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोगों को पूछा जाता है कि लेड एंड लिफ्ट, लेड का मतलब हुआ कि एक्सकेवेशन जहाँ कर रहे हैं उस पॉइंट से लेकर के जहाँ पे आप लोग फिलिंग कर रहे हैं, यहाँ से यहाँ लाए, ये डिस्टेंस जो होता है ना इसको हम लोग लेड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग लेड बोलते हैं। और लिफ्ट का मतलब क्या, उस उससे कितना उठा करके हम लोग वहाँ पे फिलिंग कर रहे हैं, ये लिफ्ट हो गया। तो लिफ्ट कितना 1.5 मीटर होता है और लेड कितना होता है 30 मीटर होता है। ये आप लोग को याद होना चाहिए। जो एक्सकेवेशन करते हैं वहाँ से जहाँ पे हम लोग फिलिंग करते हैं वहाँ का डिस्टेंस जो होता है ना तीस मीटर होता है, मान लो कि हम लोग जनरली ये मानते हैं। और कितना होता है, और मेरा लिफ्ट जो करते हैं उठाते हैं वन पॉइंट फाइव मीटर होता है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है लेड एंड लिफ्ट का कितना मीटर होगा, वहाँ पे डायरेक्ट ऑप्शन रहेगा लेड एंड लिफ्ट, ऑप्शन दिया रहेगा तीस मीटर पंद्रह मीटर, तो आप लोग तीस मीटर में करिएगा। लिफ्ट रहेगा तो आप लोग डेढ़ मीटर रहेगा, दो मीटर रहेगा तो आप डेढ़ मीटर में टिक मार के निकल जाइएगा। अगला चलिए क्या है नोट्स, आप लोगों को नोट में चल दिया आ गया। यही लेट, अब लेट का और लिफ्ट का डेफिनेशन बताया गया। It is the average distance between source of the soil to the deposition of soil. कहने वाला जहाँ से सॉइल को हम ले रहे हैं और डिपोजिशन जहाँ कर रहे हैं उसको हम लोग उसके एवरेज डिस्टेंस को हम लोग लेट बोलते हैं। लिफ्ट क्या करता है, एवरेज हाइट होता है जहाँ सोर्स ऑफ सॉइल से पॉइंट ऑफ डिपोजिशन, जहाँ पे हम लोग डिपोजिट करते हैं। अब देखिए यहाँ रिप्रेजेंटेशन क्या, यहाँ पे एक्सकेवेशन कर रहे थे किसी चीज़ का, यहाँ से यहाँ ले गए तो उसको हम लेट बोले, और यहाँ से उठा करके फिलिंग कर रहे हैं किसी सॉइल को तो उसको हम लोग इस पोजीशन से इस पोजीशन के डिस्टेंस को हम लोग लिफ्ट बोलते हैं। ये आप लोग को पता चल गया। ये दो पॉइंट्स आप लोग को याद रखना है। अब चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं कि अब स्टील वर्क, जो भी हम लोग स्टील काम करते हैं उसको किसमें मेजरमेंट करते हैं। तो स्टील वर्क में क्या होता है, याद रखना कि डेंसिटी ऑफ स्टील कभी पूछ दिया जाता है कितना होता है, तो अठहत्तर से पचास के जी पर मीटर क्यूब होता है। ये क्वेश्चन आप लोग को पूछ दिया जाता है कभी कभी कि डेंसिटी ऑफ स्टील कितना कितना याद रखिएगा, अठहत्तर से पचास के जी पर मीटर क्यूब होता है। अब क्या होता है याद रखना है कि जनरली जो हम लोग किसी जैसे कोई बिल्डिंग बना रहे हैं तो मान लो कि कितना एरिया कोई बिल्डिंग बन रहा है तो उसका एरिया का टोटल एरिया कितना हम लोग जनरली कोई भी किसी बिल्डिंग में स्टील लगता है पॉइंट सिक्स से एक परसेंट हम लोग का स्टील लगता है किसी भी बिल्डिंग में। तो ये भी आप लोग को अप्रोक्सीमेट पता होना चाहिए कितना परसेंट आप लोग टोटल एरिया का स्टील लगता है। अब वेट ऑफ स्टील पता है आप लोग को, एक मीटर कहता है point double zero six one seven metre dia square होता है, तो के जी पर मीटर में हो जाएगा, और डाया हमेशा एम एम में होगा, ये बता दिया था। अब देखिए इसका मेजरमेंट जब भी स्टील का पूछेगा, स्टील वर्क का मेजरमेंट किसमें करते हैं, याद रखना क्विंटल में करते हैं। किसमें करते हैं, क्विंटल में हम लोग करते हैं। स्टील मेजरमेंट का कहाँ करते हैं हम लोग, क्विंटल में करते हैं। याद रखना किसमें करते हैं हम लोग, क्विंटल में करते हैं। कि स्टील वर्क का मेजरमेंट हम लोग क्या करते हैं, किसमें करते हैं, क्विंटल में हम लोग करते हैं। ये पॉइंट्स आप लोग को याद होना चाहिए। जहाँ जहाँ मैं आप लोगों को टिक कर रहा हूँ सिर्फ उतना आप लोग याद कर लीजिएगा ना, तो Estimation & Costing से एक भी क्वेश्चन आप लोग को biharspecialsurveyaminclass में नहीं छूटेगा। चलिए अगले जाते हैं, क्या है अगला पॉइंट्स क्या है कि कह रहा है क्या, अब इसमें कुछ पॉइंट्स आप लोग को और याद रखना है। देखिए कह रहा है used in rolled steel section, binding wire, fabrication, fastening and wire netting. इस ये जितना भी पॉइंट्स है, ये टोटल पॉइंट्स, ये टोटल पॉइंट्स हम लोग किसमें करते हैं मेजरमेंट, क्विंटल में। किस किस को, used in rolled steel section, जैसे टी आई एल इस टाइप का जो सेक्शन होगा, बाइंडिंग वायर जो हम लोग वायर बाइंडिंग करने के लिए लाते हैं वो, फैब्रिकेशन और फास्टनर जैसे बोल्ट हो गया, रिवेट हो गया, जैसे फास्टनर में बोल्ट रिवेट हो गया, जैसे वायर नेटिंग, ये जितना भी हम लोग लाते हैं ना मेजरमेंट करते हैं उसको हम लोग क्विंटल में मेजरमेंट करते हैं। जैसे कहने वाला आप दुकानदार के पास जाइएगा तो वो आप लोग को क्विंटल में मेजरमेंट करके देगा। अब देखिए ये नो, नोट्स आप लोग को याद होना चाहिए। जैसे इसी तरह से आयरन गेट हो गया, जो गेट होगा किसी टाइप का अगर गेट होगा ना, शटर गेट हो गया, वो हम लोग मीटर स्क्वायर में एरिया मेजरमेंट करते हैं। जैसे आयरन गेट हो गया, रोलिंग शटर हो गया, स्टील डोर हो गया और विंडोज हो गया, इस, इसी तरह से आप लोग को कोलेप्सिबल गेट हो गया और जीआई सीट हो गया। ये जितना भी हम लोग मेजरमेंट करते हैं किसमें करते हैं हम लोग, मीटर स्क्वायर में करते हैं। किसमें करते हैं इसको हम लोग मीटर स्क्वायर में करते हैं। ये पॉइंट्स आप लोग को याद रखना चाहिए, ये आप लोग के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्वेश्चन कहीं यहीं से पूछेगा कि आयरन गेट का मेजरमेंट कहाँ किसमें करते हैं, क्या होगा, मीटर स्क्वायर में करते हैं। इसी तरह क्वेश्चन पूछेगा रोलिंग शटर का हम लोग मेजरमेंट किसमें करते हैं, मीटर स्क्वायर में करते हैं। कोलेप्सिबल गेट का हम लोग मेजरमेंट किसमें करते हैं, मीटर स्क्वायर में करते हैं। यहीं से क्वेश्चन आप लोग को बनेगा। चलिए अगले चलते हैं, क्या है कि यहाँ करा है कि रेनफोर्समेंट वायर फिनिशिंग, ये हम लोग रनिंग मीटर में भी करते हैं। थ्रेडिंग, थ्रेडिंग जितना भी थ्रेडिंग वाला होता है वो रनिंग मीटर में हम लोग करते हैं। इतना चीज़ आप लोग को याद होना चाहिए।
अब यही क्वेश्चन कर रहा है what is the weight of ten M M dia bar in twenty metre length. अब कोई भी मेरा स्टील बार है ट्वेंटी मीटर लेंथ दिया हुआ और उसका डाया दस एम एम दिया हुआ है, तो हम लोग को पता है ना क्या होता है। ये देखिए डायरेक्ट ये क्वेश्चन तो इससे भी पूछ दिया गया, वैसे वेट लिखा होता है क्या होता है point double zero six one seven क्या होता है डी स्क्वायर होता है। ये आप लोग को कहाँ देखिए यहीं बताया था ना, point double zero six one seven D square होता है। यहाँ पे कुछ नहीं करना आप लोगों को, point double zero six one seven और डाया कितना मेरा है दस, दस है ना, दस का स्क्वायर इंटू एक मीटर के लिए था, अगर बीस मीटर लेंथ के लिए निकालना तो बीस से मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आप लोग का आंसर आ जाएगा। आंसर कितना आएगा twelve point three three zero seven K G आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है। अब देखिए अगला क्या है आप लोग का कंक्रीटिंग। अगला कॉन्सेप्ट क्या है कंक्रीटिंग। जहाँ भी कंक्रीटिंग करते हैं, कंक्रीटिंग का मतलब क्या होता है मास, जैसे मास वर्क हो गया, कंक्रीटिंग का मतलब जैसे मास वर्क हो गया, तो आप जैसे हो गया आप लोग को अर्थ वर्क में कंक्रीटिंग करेंगे तो आप लोग क्या हुआ उसका मेजरमेंट हमेशा क्या करते हैं मीटर क्यूब में करते हैं। किसमें करते हैं हम लोग मीटर क्यूब में करते हैं इसका मेजरमेंट। जैसे आरसीसी हो गया, पीसीसी हो गया, सीसी हो गया, रेनफोर्समेंट सीमेंट कंक्रीट हो गया, प्लेन सीमेंट कंक्रीट हो गया, सीमेंट कंक्रीट हो गया, प्रीकास्ट कंक्रीट हो गया, आरसीसी छज्जा हो गया, ये सब जितना भी, और लाइम कंक्रीट हो गया, ये जितना भी आप लोग को याद रखिएगा, ये टोटल आप लोग को हम लोग किसमें करते हैं मीटर क्यूब में करते हैं। ये पॉइंट्स आप लोग याद, यहीं से क्वेश्चन पूछता है कि आरसीसी का हम लोग मेजरमेंट किसमें करते हैं मीटर क्यूब में करते हैं। इसी क्वेश्चन पूछेगा आरसीसी छज्जा का मेजरमेंट किसमें करते हैं, याद रखना किसमें करते हैं मीटर क्यूब में करते हैं। इसी तरह से क्वेश्चन पूछेगा कि डीपीसी डैम प्रूफ कोर्स, जो डैम प्रूफ कोर्स होता है उसका हम लोग मेजरमेंट किसमें करते हैं। याद रखना डीपीसी जो होता है ना, जो हम लोग प्लिंथ लेवल के आसपास लगाते हैं, डीपीसी यूज करते हैं, वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं मीटर स्क्वायर, किसमें करते हैं इसको मीटर स्क्वायर में करते हैं। याद रखना इसको हम लोग क्यों करते हैं, उसमें डेप्थ उसका क्या होता है उसको स्पेसिफाइड रहता है, कहने उसको हम नेगलेक्ट कर देते हैं, क्योंकि पहले से स्पेसिफाइड मतलब पहले से उसका मालूम रहता है कि हाँ इतना डेप्थ है। क्या होगा provide on the plinth level, इसमें हम लोग प्लिंथ लेवल पे इसको प्रोवाइड करते हैं। अब इसको क्या करते हैं स्ट्रक्चर, सब स्ट्रक्चर के पास इसका हम लोग यूज करते हैं डीपीसी का। यहाँ मेजरमेंट कर दिया ना, इसको हम लोग मीटर स्क्वायर में करते हैं। और ज़्यादातर क्या होता है कि डीपीसी यूज़ करते हैं एम टेन और एम ट्वेंटी करते हैं ये आप लोग को, और ओलिक एसिड, एस्टेरिक एसिड होता है, विटामिन, इस टाइप का हम लोग यूज़ करके हम लोग किसी भी बिल्डिंग का में हम लोग प्लिंथ लेवल पे हम लोग डीपीसी करते हैं। अब देखिए क्या L C, L C roof tracing जो हम लोग होता है, इस एल सी का मतलब हुआ lime concreting in roof tracing, जो रूफ ट्रेसिंग लाइम कंक्रीटिंग करते हैं उसको मीटर स्क्वायर में करते हैं। इसी तरह से कंक्रीट जाली हो गया, जेफरी कंक्रीट हो गया, इसको मीटर में करते हैं, मीटर स्क्वायर में करते हैं। कंक्रीट फ्लोर हो गया, कंक्रीट जितना भी ये चीज़ आप लोग को याद रखना है, ये नोट्स यहाँ से क्वेश्चन आप लोग पूछेगा, जैसे एलसी इन रूफ ट्रेसिंग इसका मेजरमेंट किसमें करते हैं, मीटर स्क्वायर में करते हैं। जैसे कंक्रीट फ्लोर किसमें करते हैं, मीटर स्क्वायर में। अब देखिए प्लास्टरिंग, अब चौथा क्या है प्लास्टरिंग, जो हम लोग प्लास्टर करते हैं तो क्या होता है मेजरमेंट प्लास्टरिंग का जो क्या याद रखना, जब भी हम लोग प्लास्टर मेजरमेंट करते हैं तो वन डायमेंशन स्पेसिफाइड रहता है कि मीटर स्क्वायर में हमेशा करते हैं। अगर इनसाइड प्लास्टर हम लोग कितना कर सकते हैं, मैक्सिमम बारह एम एम कर सकते हैं। आउटसाइड प्लास्टर कितना करते हैं, ट्वेंटी एम एम करते हैं। ये भी आप लोगों को जनरल याद होना चाहिए किसी भी बिल्डिंग में। चलिए अगले क्या है ब्रिक वर्क। अब ब्रिक वर्क जो भी होगा आप लोग क्या होगा मीटर क्यूब में होगा। और ये चीज़ याद रखना, ब्रिक वर्क का अगर थिकनेस मेरा दस सेंटीमीटर से ज़्यादा है तभी हम लोग उसका मीटर क्यूब में करेंगे, और जैसे ही दस सेंटीमीटर से कम हो जाएगा उसको हम लोग मीटर स्क्वायर में करेंगे। अब मीटर स्क्वायर में कौन सा ब्रिक करते हैं ये चीज़ आप लोग को याद रखना। क्वेश्चन आप लोग को यहाँ से बनता है, यहाँ से तो बहुत कम क्वेश्चन बनता है, ठीक है, बट इस जगह से क्वेश्चन आप लोग को बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन बनता है, यहाँ से आप लोग को क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनता है। अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनता है, आपको बोल दिया हाफ ब्रिक वर्क जो होता है ना, इसका मेजरमेंट किसमें करते हैं, याद किसमें करते हैं हम लोग मीटर स्क्वायर में करते हैं। इसी तरह से आप लोगों को पूछा पार्टीशन जो वॉल होता है ना, जिसमें पार्टीशन वॉल वॉल होता है, उसमें हम लोग किसका जो ब्रिक्स होता है उसका मेजरमेंट किसमें करते हैं, मीटर स्क्वायर। इसमें ब्रिक्स सोलिंग, जो हम लोग ब्रिक्स सोलिंग करते हैं ना, उसका मेजरमेंट किसमें करते हैं, तो आप लोग किसमें करते हैं, हम लोग मीटर स्क्वायर में करते हैं। इसी तरह हनी कम वर्क जो होता है ना, उसका भी हम लोग मेजरमेंट किसमें करते हैं, मीटर स्क्वायर में करते हैं। यही चारों पॉइंट से आप लोग को क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो ये आप लोग को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये चारों पॉइंट्स। और इसका नोट्स आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, तो आप लोग वहाँ से जाकर के टेलीग्राम चैनल पर डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए क्या हो, वुड वर्क, जो भी वुड वर्क होता है ना उसका मेजरमेंट किसमें करते हैं, याद रखना मीटर क्यूब में करते हैं। और थिकनेस यही दिया गया, अगर ज़्यादा दस सेंटीमीटर ज़्यादा है तो मीटर क्यूब में, दस सेंटीमीटर कम है तो मीटर स्क्वायर में। ये आप लोग को पहले बता दिया गया था। जैसे हो गया बोल्ट हो गया, हिंज हो गया, हैंडल हो गया, ये सब क्या करते हैं हम लोग, नंबर जो भी नंबरिंग करते हैं उसमें हम लोग करते हैं। अब देखिए जैसे इसमें विंडो फ्रेम, यहाँ देखिए विंडो फ्रेम हो गया, डोर फ्रेम हो गया, राफ्टर बीम हो गया, रूफ ट्रस हो गया, विंडो शटर हो गया, डोर शटर हो गया, जैसे जितना भी हो टिम्बर हो गया, ये सब जितना भी हम लोग किसमें करते हैं, मीटर स्क्वायर में करते हैं। ये टोटल को हम लोग किसमें करते हैं, मेजरमेंट मीटर स्क्वायर में करते हैं। ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट आप लोगों को पूछा। जितना भी नोट्स का नोट लिखा है ना, इस जितना इस टॉपिक में जितना भी नोट से रिलेटेड, जैसे किसी भी चीज़ को मीटर में क्यों में करते हैं बट इन जनरली, बट उसको नोट में कुछ कुछ ऐसा पॉइंट्स हो जिसको हम लोग मीटर स्क्वायर में करते हैं, वो वहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोग क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे स्टोन हो गया, स्टोन में क्या होता है, मीटर क्यूब करते हैं ये आप लोग को। अब स्टोन दो तरह का होता है, डबल स्टोन होता है, एक एसलर स्टोन होता है। डबल स्टोन का मतलब होता है कि इन दिस रफ और अनड्रेस स्टोन, मतलब रबर, रबल स्टोन जो होता है ना, रफ भी होता है और अनड्रेस होता है। ये क्या होता है आप लोग स्मूथ भी होता है, ड्रेस होता है। कहने मतलब आप लोग का ये क्या होता है, आप लोग को सिस्टमेटिक ढंग से रहता है। एसलर मशीनरी जो होता है ना, सिस्टमेटिक ढंग से रहता है। तो ये क्या होता है, चीपर होता है, ये कॉस्टली होता है क्योंकि ये इसको मैन्युफैक्चरिंग करके बनाया जाता है। और इसमें क्या क्या प्रॉपर्टी है वो भी आप लोग को पता होना चाहिए कि इसका प्रॉपर्टी क्या क्या है। जैसे स्टोन मशीनरी हो गया, ब्रिक मशीनरी हो गया, स्ट्रेंथ जो होता है ना स्टोन मशीनरी का बहुत ही ज़्यादा होता है, लेस ब्रिक मशीनरी का कम होता है। ड्यूरेबिलिटी क्या होता है स्टोन मशीनरी का ज़्यादा होता है, इसका भी कम होता है। देखिए अपीयरेंस क्या होता है, नो एक्सटर्नल ट्रीटमेंट, इसमें क्या होता है हम लोग फिनिशिंग रिक्वायर्ड होता है। इसमें क्या होता है, मोटार ज्वाइंट में थिक लेते हैं, इसमें थिन लेते हैं। कॉस्ट इसका ज़्यादा पड़ता है, इसका कम पड़ता है। ये आप लोग को स्टोन मशीनरी और ब्रिक मशीनरी में डिफरेंस बता रहे हैं। डैम्पनेस क्या होता है, इसमें कुछ नहीं होता, लेकिन इसमें डैम्पनेस होता है। यूजेस क्या होता है, पियर डैम वाल्क वर्क, ये जितना करते ये हम लोग रेसिडेंशियल और पब्लिक वर्क में हम लोग काम करते हैं। ये आप लोगों को डिफरेंस भी पता चले। अब देखिए फ्लोरिंग, जो हम लोग फ्लोरिंग करते हैं, हम लोग बताए थे फ्लोरिंग का मेजरमेंट क्या होता है, मीटर स्क्वायर में करते हैं। यहाँ भी बता दिया कि फ्लोरिंग अगर सात पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से अगर ज़्यादा है तो उसको हम लोग मीटर क्यूब में करेंगे, अगर सात पॉइंट फाइव मीटर सेंटीमीटर से मेरा कम है तो उसको हम लोग किस में करेंगे, मीटर स्क्वायर में करेंगे मेजरमेंट। अब कह रहा है कि जनरली थिकनेस ऑफ फ्लोर जो हम लोग वेरी कर रहे हैं कितना, पच्चीस से पचास सेंटीमीटर। कहने का मतलब जैसे ही पच्चीस से पचास सेंटीमीटर है, कहने का मतलब आप लोगों को पता हो जाना चाहिए कि हम लोग कितना करते हैं, हम लोग इसमें आप लोग को मीटर स्क्वायर में करते हैं। चलिए अगले चलते हैं। अब देखिए मिसलेनियस वर्क कौन कौन सा, जैसे एसी सीट हो गया, फोम वर्क पॉइंटिंग हो गया, डेडो हो गया, डिस टेम्पर हो गया, सेंटरिंग हो गया, शटरिंग हो गया, वाइट वॉशिंग हो गया, कलरिंग हो गया, पेंटिंग हो गया, ये जितना भी है ना उसको हम लोग मीटर स्क्वायर में करते हैं। किसमें करते हैं हम लोग, मीटर स्क्वायर में करते हैं। जैसे इलेक्ट्रिक वर्क हो गया, उसको हम लोग क्या करते हैं, पॉइंट और नंबर में करते हैं। शट शटरिंग हो गया, स्ट्रिंग और ड्रिप कोर्स हो गया, एजिंग बैंड हो गया, इसको हम लोग क्या करते हैं, मीटर में करते हैं। ये मिसलेनियस वर्क से भी यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है। कहने वाला ये पॉइंट जो है ना आप लोग के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद चलिए आप लोग को और मशीनरी वर्क की लोग यही वही मशीनरी वर्क यहाँ से आप लोग को बता दिया गया था, यही चीज़ आप लोगों को मशीनरी वर्क आगे बताए हैं, ये भी यही चीज़ बता दिए हैं। अब देखिए रूल्स ऑफ डेडिकेशन, जो भी डेडिकेशन करते हैं यहाँ से रूल्स, यहाँ से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पूछा, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि यहाँ से क्वेश्चन आप लोग को आता ही है किसी न किसी एग्जाम में। हर एक प्रत्येक जितना भी जेई का एग्जाम है ना वहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए प्लास्टिंग हो गया, जैसे हम वॉल का प्लास्टिंग करते हैं ना तो आप देखिए क्या होता है वहाँ पे, जैसे वॉल का प्लास्टिंग करते हैं जो भी खिड़की होता है, अब जैसे भी विंडो हो गया तो विंडो का कितना साइज होना चाहिए कि जो अगर मेरा उससे साइज एक स्टैंडर्ड साइज होना चाहिए और उस साइज से अगर मेरा ज़्यादा हो गया विंडो का तो हम उसको कंसीडर करेंगे, उससे कम है तो उसको हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे प्लास्टिंग का जो भी हम लोग मेजरमेंट करेंगे। अब देखिए जैसे वॉल अगर एरिया ऑफ ओपनिंग, जो भी ओपनिंग का एरिया मेरा, जो भी खिड़की हुआ कुछ भी किसी भी चीज़ का, जैसे वॉल में ओपनिंग हो गया तो ओपनिंग मेरा अगर पॉइंट फाइव मीटर स्क्वायर से कम है, कहने वाला आप उसको लेंथ और विड्थ को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो पॉइंट फाइव मीटर स्क्वायर से अगर कम हो गया तो क्या उसमें कोई डेडिकेशन नहीं, डिडक्शन नहीं होगा, कोई भी डिडक्शन नहीं होगा। उसमें कहने मतलब आप डायरेक्ट उसको कैलकुलेशन कर सकते हैं, जितना भी लेंथ और विड्थ वॉल का है डायरेक्ट कैलकुलेशन करके उसको मेजर कर सकते हैं। जैसे जंप हो गया, सॉफ्ट हो गया, सील हो गया, अगर इस टाइप का है ना जंप सॉफ्ट सील, इसमें क्या होता है उसका एरिया जो होता है पॉइंट फाइव मीटर स्क्वायर से कम रहता है तो उसमें डायरेक्ट हम लोग उसका मेजरमेंट कर देते हैं प्लास्टिंग करने में एरिया का। अब क्या एरिया ऑफ ओपनिंग मेरा पॉइंट फाइव से थ्री मीटर स्क्वायर और पॉइंट फाइव से थ्री मीटर स्क्वायर के बीच में रहता है तो डिडक्शन करेंगे कितना, वन साइड, एक साइड का ओनली डिडक्शन। अब डिडक्शन क्या वन साइड का मतलब, जैसे वन साइड का डिडक्शन का मतलब हुआ अब किसका, जो एरिया मेरा ओपनिंग करेगा ना उसके एक साइड का, एक साइड का एरिया, दोनों साइड का एरिया का नहीं, एक साइड का एरिया का हम लोग डिडक्शन करेंगे। ये चीज़ दिमाग में रखना है, किसका करेंगे, जो ओपनिंग है उसका एक साइड का एरिया का डिडक्शन करेंगे। अब एरिया ओपनिंग मेरा तीन मीटर स्क्वायर से ज़्यादा रहेगा तब हम लोग क्या करेंगे, दोनों साइड जो भी ओपनिंग रहेगा ना उसका दोनों साइड का एरिया का हम लोग डिडक्ट, डिडक्ट करके और उसके बाद जो भी एरिया कैलकुलेशन करेंगे उसमें घटा करके जो भी आंसर आएगा वो आप लोग को प्लास्टिंग का एरिया हो जाएगा। तो आप लोग को पता चल गया ना। <clears throat> देखिए क्या होता है अब ओपनिंग में किसको, इसको जो हम लोग बोलते हैं सॉफिट बोलते हैं, क्या इसको हम लोग बोलते हैं, जो भी ऊपर में जैसे आप लोग का <clears throat> विंडो हो गया या आप लोग का डोर हो गया, दरवाज़ा हो गया, दरवाज़ा के ऊपर वाला पार्ट को हम लोग सॉफिट बोलते हैं और उसके नीचे वाला पार्ट को हम लोग सील बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको, हम सील बोलते हैं। और जंप जो होता है ना उसको साइड वाला जो होता है ना लंबा लंबा, उसको हम लोग जंप बोलते हैं। ये आप लोग को पता होना चाहिए, क्योंकि यहीं कहीं से क्वेश्चन आप लोग फिगर दे देगा, बोलेगा कौन जंप है कौन सील है, ये कि आर आर बी जे में भी क्वेश्चन पूछा गया था। अब देखिए मशीनरी वर्क जो होता है ना, मशीनरी वर्क में क्या होता है, no deduction is made of the opening. इसमें क्या होता है कि कोई भी डिडक्शन ओपनिंग नहीं होता, कहाँ, पॉइंट वन मीटर स्क्वायर, यहाँ से नहीं, लेकिन ये यहाँ लिखा रहेगा कि एक हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर <clears throat> है तो मेरा डिडक्शन होगा कि नहीं होगा, किसमें, मशीनरी वर्क में, तो कितना एक हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर है तो कोई डिडक्शन नहीं होगा। अब नो डिडक्शन फॉर लिंटल, जो लिंटल होगा छज्जा होगा उसके लिए ऑफसेट, ये सब जो रहेगा ना उसके लिए कोई डिडक्शन किसी मशीनरी वर्क में नहीं होगा। जैसे no deduction for the end of beam, soffit, rafter and purlin up to कितना, ये सब जब तक अगर 500 सेंटीमीटर स्क्वायर से तक है तब तक इसको हम लोग इसमें डिडक्शन नहीं करेंगे। और एक क्वेश्चन और है कि no deduction when the bed plate, wall plate and bearing of the chajja, जो हम लोग बियरिंग ऑफ छज्जा होता है, वॉल प्लेट होता है वो और बेड प्लेट होता है, कितना 10 सेंटीमीटर अगर मेरा है तब तक, जैसे 10 सेंटीमीटर से एक्सीड करेगा तभी हम डिडक्ट करेंगे, अगर दस, दस सेंटीमीटर तक है तो उसको हम, अ, डिडक्शन नहीं करेंगे। ये भी पॉइंट्स आप लोग को याद रखना है। <clears throat> चलिए अगले क्या है, व्हाइट वॉशिंग जो है ना, जो कलरिंग डिस्टेम्पर होता है उसमें हम लोग कैसे कैसे उसका एरिया मेजरमेंट करते हैं। जैसे हो गया व्हाइट वॉशिंग हो गया, कलरिंग हो गया, डिस्टेम्पर हो गया। यहाँ से क्वेश्चन आप लोग को जीआई सीट हो गया, एसी सीट हो गया और सेमी कोरुगेटेड सीट हो गया, यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जाता है। ये आप लोग के लिए बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। जैसे क्या होगा, during white washing, colouring, distempering and AC GI sheet area of the washing, colouring and distempering increase. अब कहने का मतलब जो भी कोरुगेटेड सीट होता है ना, जो भी आप लोग कोरुगेटेड एसी सीट देखते होंगे कोरुगेटेड, तो उसमें क्या होता है, जैसे वहाँ पे आप नॉर्मल जो जो फ्लैट एरिया होता है ना, उससे क्या होता है, इंक्रीज मेरा एरिया होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसका शेप इस टाइप का रहता है ना, कोरुगेटेड टाइप का आपको सीट दिया, इसका शेप दिया रहता है, इसलिए क्या होता है, जो प्लेन एरिया होता है ना, उससे मेरा इंक्रीज कर जाता है। क्या होता है, उससे मेरा इंक्रीज कर जाता है एरिया। तो आप देखिए किसमें कितना इंक्रीज करता है वो बताने जा रहा हूँ। जैसे जीआई सीट हो गया, अगर जीआई सीट कोरुगेटेड, क्वेश्चन पूछेगा कि मेरा क्वेश्चन रहेगा कि जीआई सीट कोरुगेटेड कितना परसेंटेज मेरा एरिया इंक्रीज करेगा, तो याद रखना जीआई सीट कोरुगेटेड रहेगा तो कितना एरिया इंक्रीज करेगा, चौदह परसेंट इंक्रीज करेगा। कहने वाला वन पॉइंट वन फोर रहेगा। ऑप्शन में अगर आप लोग को परसेंटेज में नहीं दिया रहेगा तो ऐसे भी दिया रहेगा वन पॉइंट वन फोर रहेगा। अगर उसी तरह पूछ दिया एसी सीट कोरुगेटेड, यहाँ पूछ दिया कोरुगेटेड रहेगा, तो क्या पूछेगा डायरेक्ट कितना परसेंट आप एरिया इंक्रीज कर, एसी सीट में क्या होगा वन पॉइंट टू जीरो रहेगा, और ट्वेंटी परसेंट है तो सही है, और वैसे दिया हुआ आप लोग को तो वन पॉइंट टू मतलब आंसर आएगा। और सेमी कोरुगेटेड एसी सीट रहेगा तो उसमें दस परसेंट, कितना दस परसेंट होता है, कितना होता है दस परसेंट। एसी सीट में देखिए एसी सीट में डायरेक्ट एसी सीट है तो आप लोग को बीस परसेंट, और सेमी कोरुगेटेड एसी सीट है, कहने मतलब ज़्यादा पूरा नहीं है कोरुगेटेड, तो उसका उसमें कितना दस परसेंट मेरा एरिया इंक्रीज करता है। ये भी पॉइंट्स आप लोग को याद, यहाँ भी आप लोग बता दिया एरिया वन पॉइंट वन फोर एक साइड के लिए हो रहा है, दो साइड का हुआ दुगुना हो जाएगा। जैसे एक साइड के लिए इतना है, एक साइड के लिए है, वही दो साइड के लिए तो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये वन पॉइंट टू होगा, वन पॉइंट वन होगा। तो क्वेश्चन या तो बीस परसेंट पूछेगा तो चौदह परसेंट रहेगा, या तो इस टाइप का क्वेश्चन आंसर में दिया रहेगा। तो आप लोग जैसे ही देखिएगा जी आई सीट कोरुगेटेड है तो वन पॉइंट वन फोर या फोर्टीन परसेंट मारेगा, एसी सीट कोरुगेटेड है तो आप लोग को वन पॉइंट टू या ट्वेंटी परसेंट मारिएगा, और सेमी कोरुगेटेड एसी सीट है तो क्या ये वन पॉइंट वन या तो दस परसेंट आप लोग मारिएगा आंसर में, जो भी आप लोग को आंसर दिया रहेगा वो चीज़ कर दीजिएगा। अब इसके बाद क्या आप लोग का स्टील है, स्टील में क्या होता है, बार बेंडिंग शेड्यूल होता है, बीबीएस हम लोग पढ़ते हैं स्टील में। अब स्टील में हम लोग बार बेंडिंग शेड्यूल में क्या क्या पढ़ते हैं, जैसे आप लोग को यहाँ टोटल दिया गया क्या टाइप होता है, साइज, लेंथ, नंबर, बियरिंग, ये टोटल आप लोग को <clears throat> क्या होता है हम लोग को स्टील वर्क में पढ़ते हैं। अब क्या होता है बेंडअप बार, क्या होता है बेंडअप बार हम लोग इसमें पढ़ते हैं बेंटअप बार। अब बेंटअप बार क्या होता है कि हम लोग जो बेंड करते हैं ना, देखिए यहाँ हो गया, यहाँ से जो हम लोग बेंटअप बार करते हैं ये बेंटअप बार होता है। इस बेंटअप बार करने का लेंथ क्या होता है मेरा कितना होगा ये आप लोग को पता होना चाहिए। जो बेंटअप बार करते हैं उसका लेंथ कितना होगा, इसको हम लोग थीटा मान लिए, इसको हम लोग थीटा मान लिए, ए बी सी डी, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से डेप्थ डी हो गया। तो अब देखिए हम लोग ये लेंथ हम लोग को निकालना है एल वन, ठीक है। तो बेंटअप बार में हमारा लेंथ कितना आएगा, तो कुछ नहीं करना है आप लोगों को ये इतना याद करने का नहीं है, सीधा सीधी आप लोग यहाँ याद कीजिएगा।
ये पॉइंट्स याद रखिएगा। अगर मेरा थीटा जो भी एंगल तीस डिग्री दिया है तो एडिशनल लेंथ कितना होगा, जो लेंथ एल दिया हुआ है ना, एल प्लस जो लेंथ, मान लो कि मेरा जो भी फ्लैट सेट फ्लैट का जो लेंथ दिया होगा ना, जो फ्लैट लेंथ दिया होगा ऐसे, उसका लेंथ में क्या करना, जैसे ये लेंथ एल दिया हुआ, आप क्या कर बेंडअप बार करना है, मान लो ये गए, यहाँ गए, यहाँ गए, यहाँ गए, यहाँ गए। अब बेंडअप बार में जो मेरा एडिशनल लेंथ होगा, जो एडिशनल लेंथ होगा कितना होगा, तो अगर मेरा थर्टी डिग्री दिया है तो पॉइंट टू सेवन डी हो जाएगा। इसी तरह से ये कितने किसके लिए, थर्टी एंगल थीटा थर्टी के लिए। इसी तरह से मेरा थीटा अगर मेरा पैंतालीस डिग्री है तो लेंथ तो जो ओरिजिनल लेंथ है उसमें क्या करेंगे, खाली जोड़ देंगे कितना, पॉइंट फोर टू डी हो जाएगा। इसी तरह से आप लोगों को पैंतालीस में तो पॉइंट फोर टू डी होगा, साठ में क्या होगा पॉइंट सेवन फाइव सेवन डी हो जाएगा। इसी तरह से नाइन्टी डिग्री में पॉइंट एट नाइन डी हो जाएगा। आप देखिए इसको याद करने का सबसे आसान तरीका मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, आप लोगों को याद करने का कोई जरूरत भी नहीं पड़ेगा, इसको याद कैसे करेंगे। देखिए याद करने का ये डी, डी क्या है, डेप्थ है, क्या है ये डी डेप्थ है, ये भी आप लोग, ये डाया नहीं है डेप्थ है, क्योंकि यहाँ देखिए आप लोग को ये डी क्या है, डेप्थ है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। देखिए आप क्या याद करेंगे, देखिए तीस डिग्री है ना, जहाँ भी एंगल दिखा रहेगा और आप लोगों को बोल दिया जाएगा बेंडअप बार क्या होगा, जो लेंथ है वो लेंथ तो रहेगा ही, उसके साथ क्या कि तीस डिग्री है, कुछ नहीं तीन घटा दीजिएगा और तीन घटा के आप लोग डेप्थ से मल्टीप्लाई कर दिए। देखिए तीस डिग्री है, तीन घटाए तो पॉइंट टू सेवन डी हो गया। इसी तरह से पैंतालीस डिग्री है, तीन घटाए तो पॉइंट फोर टू डी हो गया। कोई याद करने का नहीं, एंगल दिया रहेगा आप लोग को, सीधा तीन घटाना है वो डी हो जाएगा। साठ डिग्री है तो पॉइंट फाइव सेवन डी है, सिर्फ एक एक्सेप्शन है नाइन्टी डिग्री है तो एक को खाली घटाया पॉइंट एट नाइन, लेकिन क्वेश्चन यहाँ नाइन्टी डिग्री से क्वेश्चन नहीं पूछा, डायरेक्ट आप लोग क्वेश्चन या तो तीस डिग्री पूछेगा पैंतालीस डिग्री, ये दो क्वेश्चन फ्रीक्वेंटली आता है, फ्रीक्वेंटली फ्रीक्वेंटली ये दोनों क्वेश्चन आता है आप लोग को, पैंतालीस और तीस डिग्री। तो ये दोनों अगर आप लोग को याद है तो आराम से बन जाएगा। देखिए क्वेश्चन आप लोग को बता रहा है कि इफ प्रोवाइड डाया दिया हुआ point five D and the find the crank length, हम लोग क्रैंक लेंथ निकालना है तो कुछ नहीं करना है क्रैंक लेंथ निकालने के लिए। अब क्रैंक लेंथ निकालने के लिए क्या करना है हम लोग को, आसान तरीका है कि जो हम लोग लेंथ दिया हुआ है ना, एक्चुअल लेंथ एल हो जाएगा और क्रैंक लेंथ क्या फोर्टी फाइव डिग्री है तो पॉइंट फोर टू डी हो जाएगा, तो L one plus point four two D हो जाएगा। अगर मेरा क्या है कहीं नहीं दिख रहा है तो दोनों तरफ है ना, मेरा एडिशनल लेंथ तो दोनों तरफ है, इस साइड भी एडिशनल लेंथ ये वाला और ये वाला लेंथ, एडिशनल लेंथ दोनों तरफ है मेरा, यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो दोनों तरफ है तो मेरा दोनों तरफ से क्रैंक लेंथ डायरेक्ट पूछ दिया, दोनों तरफ तो मल्टीप्लाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। याद रखना इसमें हमेशा टू से मल्टीप्लाई करेंगे। ये पॉइंट्स आप लोग को याद रखना है कि एडिशनल लेंथ में क्या करेंगे कि दोनों तरफ क्रैंक है बना हुआ है ना, अगर एक तरफ क्रैंक बना होगा तो एक से मल्टीप्लाई कर, देखिए यहाँ भी क्रैंक बना हुआ है, यहाँ भी क्रैंक बना हुआ है, तो एक क्रैंक दो क्रैंक बना, दो तरफ से क्रैंक बना हुआ है, तो इसलिए एडिशनल लेंथ मेरा कितना आ जाएगा, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो इतना भी एंगल है उसका तीन घटा करके उसे इंटू डी से इंटू टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, वो आप लोग को वहाँ से क्रैंक लेंथ निकल जाएगा, एक्चुअल क्रैंक लेंथ निकल। अब देखिए हुक, हुक लेंथ आप लोग को निकालने के लिए आसान तरीका है। देखिए हुक लेंथ पूछ दिया जाएगा, if the angle of bend मेरा थीटा नाइन्टी डिग्री है तो हुक लेंथ कितना होगा, तो याद सिक्स डी होता है, अगर नाइन्टी है तो सिक्स और एक सौ अस्सी या जीरो डिग्री है तो नाइन फाइव होगा। इस तरह से अगर पैंतालीस और एक सौ पैंतीस डिग्री है तो मेरा कितना बारह फाइव होगा, ये आप लोग को पता होना चाहिए। अब यहाँ क्वेश्चन पूछा रहेगा, कुछ नहीं करना है, जैसे पैंतालीस पैंतालीस दिया तो फाइंड द क्रैंक लेंथ, तो ये बता दिया एल वन प्लस टू, क्योंकि दोनों तरफ आप लोग को दिया हुआ ना क्रैंक, तो क्या दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब यहाँ हुक है, अब हुक है कितना आप लोग को, देखिए हुक कितना है आप लोग को, नहीं तो एक सौ अस्सी डिग्री है, तो एक सौ अस्सी डिग्री जीरो या एक सौ अस्सी डिग्री कितना नाइन फाइव है, तो जोड़ प्लस आप लोग कितना कर दिए नाइन फाइव, दोनों दोनों साइड है, इस साइड भी है और इस साइड भी है, तो दोनों साइड से दो से मल्टीप्लाई कर दिए, यहाँ से हम लोग टोटल क्रैंक लेंथ पता चल जाएगा। तो आप लोगों को पता चल गया क्रैंक लेंथ कैसे हम लोग निकालेंगे। और उसके बाद क्या है, ब्रिक सोलिंग है। अब ब्रिक सोलिंग हम लोग कैसे करेंगे, तो नंबर ऑफ ब्रिक जो होता है ना एक मीटर क्यूब के लिए मशीनरी के लिए आप लोग याद रखिएगा पाँच सौ होता है। ये पॉइंट्स आप लोग याद रखिए। Number of brick one metre cube of brick masonry, जो ब्रिक मशीनरी के लिए हम लोग कितना निकालते हैं पाँच सौ निकालते हैं। Number of brick edge soling, अगर एज सोलिंग के लिए नंबर ऑफ ब्रिक पूछे जैसे एक मीटर स्क्वायर के लिए, क्योंकि हम लोग बोले थे आप लोग को फ्लैट सोलिंग या दोनों के लिए आप लोग मीटर स्क्वायर में करते हैं क्या होगा चौवन होगा। इसी तरह से फ्लैट सोलिंग के लिए कितना चौंतीस होगा। ये तीनों आप लोग को याद रहना जरूरी है कि जब ब्रिक मशीनरी के लिए कितना पाँच सौ, एज सोलिंग के लिए चौवन और फ्लैट सोलिंग के लिए थर्टी फोर, ये दोनों आप तीनों पॉइंट्स आप लोग को याद रखना जरूरी है। इसके बाद आप लोग पढ़ेंगे, हम लोग पढ़ेंगे कौन, आप देखिए आप लोग को इसके बाद अगले अगले क्लास में आप लोग को कॉन्ट्रैक्टर एंड टेंडर के बारे में पढ़ाऊंगा। आज का क्लास यहीं पे मैं एंड करता हूँ, चालीस मिनट का क्लास हो गया है, तो आप लोग इस क्लास को एक बार रिवाइज कर लीजिएगा और अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और प्रीवियस आप लोग अगर <coughs> जो भी लेक्चर नहीं देखे हैं बच्चे, जाकर के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं। और नेक्स्ट क्लास में मैं आप लोगों को कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडर के बारे में पढ़ाऊंगा कि कैसे लोग कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं, टेंडरिंग कैसे होता है, हर एक चीज़ रिलीज किस तरह से होता है, टोटल मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा। Thank you guys for watching this video. अगर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, क्योंकि bihar amin का बहुत ही जल्द एग्जाम होने वाला है, तीन से चार मंथ में एग्जाम हो जाएगा। देखिए वैकेंसी बहुत ही ज़्यादा है, छः सात हज़ार वैकेंसी है और स्टूडेंट बहुत ही कम ऑनलाइन पढ़ने आता है, प्रैक्टिस सेट देने आता है। तो मैं आप लोगों को चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा आए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे को यह बेनिफिट मिले। Thank you.